हाई गाईज गूड मॉर्निंग वेलकम डू माय नियू ब्लव अभी हम नहाद हो कि खापी के रेडियो हो गए है को राओ मार्केट में कुछ काव में चल रहे हैं वहां का घर भी दिखाएंगे आज आज आपको कैसा है तो अलड़ी लेट हो चुका है तो फिर चलते हैं यह भाईया जी आए इसे च्छत साप करा रहे हैं गंदा हो गया था जो भी इनका पैसा होगा इनका चार्ज करेंगे दे देंगे पैसा यह ब्लॉग जिस दिन रूम पे आये थे उसके अगले दिन स्टार्ट हो रहा है तो लगवक्त च्छत की सफाई हो गई है अब दरी बाकी है बस हो गया तो चलिए घर का दूर शुरू करते हैं यह रहा मेरी इंटरगेट और यह रही अपनी बाईक खड़ी है यह फस्ट वाला रूम है विंडो है उसकी और इधर मेंटर लगा है लाइट वाला कनेक्शन सारा यह पीओपी होगा यहां पे सामने यह पूरा गली आ रहा है तो चलिए फस्ट वाले रूम में चलते हैं तो फस्ट वाले रूम में आ चुका हूं यह अलमारी में सारा समान रखा हुआ है बरतन कॉपी बुक्स इधर सामान कुछ लटक रहा है भगवान जी हैं इधर पूजा होता है परदा लगा हुए एक जोस्ट फैन पी ओपी भी डिजाइन हुगी है रूम कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रू बताना और गाईज यह चार्ची वाला कूलर है यह इनका रूम है और रूम की लाइट्स आफ है यह रूम है यह गुरुजी वाला रूम है उनका इधर बिस्तर लगा हुआ है यह सारा सामान है इंवर्टर है उदर फैन लगा हुआ है चलिए आपको दूसरे वाले रूम में लग चलते हैं और यह किचन है इधर साइड पेंटिंग नहीं हुआ था टाइट्स लगना था दिवाल में और यह नीचे क्रिनाइट वाला पत्थर लगेगा इसलिए यहां पेंटिंग नहीं हुआ था होगा जल्दी काम लेगा इसमें व्योरी सामान सारा रखा हुआ है किचन का तो गाई जबी थर्ड वाले रूम में आ चुका हूं इधर अनुमारी है सामान रखा हुआ है सभी टीवी चाची किये फैन लगा हुआ है प्योपी बना हुआ इसमीन वाला पानी रखा हुआ है और इधर साइड सब सामान रखा हुआ है धर की एक टाइल्स टूट गई है बहुत प्राउब्लम होती है बहुत गंदा दिखता है इसको जल्दी ठीक कराएंगे और इधर साइड एक रूमे ए गेड़ बहुत गंदा है इसका साप करना है और इधर साइड एक रूम है अपना वाला ये रूम में दिखाते हैं ये रूम आपको इधर ये फ्रिज रखा हुए है और इधर साइड ये मनीज का मिडल है कोटा पड़ता था कोचिंग में तो सरसुदी सिल्वर मिला था इसको और ये यहां का मिडल है ये जो घड़ी है ये बबा को गिफ्ट मिली थी गंदी इस टाइम पर बैटरी भी खत्म हो उसकी ये भाग और ये विश्टर है सबसे ही रखागा वी सवक्यूटे सब्तों मनीज की टेबल चेयर कि इधर साथ कपड़ा रखा हुए हम लोगों का अभी एक रूम और उसमें दिखाते हैं आप हो क्या है और ये वाला गाईजिक दूसरा रूम है हमाई रूम के बगल वाला इदेखी सारा सामान रखा हुआ है इदर गय से चुला है खाना पिना बनाने का इटम इदर एक चोकी पड़ी है कपड़ा है सारा इदर फैन लगा हुआ है इसमें जो पी उपी हुआ है येलो कलर वाला ये बहुत और लगता है इसको नेक्स अच्छा ने लगता है वह बागी रूम कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट करके बताना कमेंट सेक्शन में यह आंगन है सीओडी बनी हुए आंगन में ही आंगन बहुत बड़ा है इसलिए प्रॉब्लम नहीं होता बैठने के लिए जब जब सब साथ में बैठते हैं तो य रहे आज सकता है वीडियो पर फाइनली गाई जब यहां पर सारा काम हो गया है चलते हैं घर पर नहीं तो लेट होगा दूपी होगी प्राबलम होगा चलते हैं अभी फीवर होगा है चलेंगे पहले दवा लेंगे उसके बाद दवा लेके वापस वैसे ही घर चले और गाईज यह हमारे पड़ोस में कार आई हुए है सुचकी की डिजायर है सियन जी कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना लोग यह इन्टियर है इसका अभी नहीं है तीन चार दिन की हो रही है वहाँ पे जगह नहीं था आई थिंग तो इसलिए यहाँ पे खड़ी हुई हमारे यहाँ रोड की भी प्राब्ले है वहाँ पे यह रहा इसका फ्रंट लुक अच्छे लग रही कार